निम्नलिखित नगरों में कौन सा भारत का पिट्सबर्ग कहलाता है? राउरकेला, जमशेदपुर, दुर्गापुर या फिर भिलाई। तो भारत का पिट्सबर्ग कहा जाता है किसको? जमशेदपुर को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। और ये सारे के सारे क्या हैं? ये लौह इस्पात उद्योग के प्रमुख केंद्र हैं, राउरकेला, जमशेदपुर, दुर्गापुर और भिलाई, सभी के सभी। लेकिन जो भारत का पिट्सबर्ग कहलाता है वो कहलाता है जमशेदपुर। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किस नदी का मुहाना सर्वाधिक समय तक बर्फ आच्छादित रहता है? किस नदी का मुहाना सर्वाधिक समय तक बर्फ आच्छादित रहता है? सेंट लॉरेंस, पोटोमैक, कोलोराडो या फिर मैकेंजी। किसे रहता है? ये रहता है मैकेंजी का। तो डी विल बी राइट. चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन लेंगे। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। देखते हैं, एक तरफ दिया है कुछ शब्द यानी कि जननांकी शब्द और एक तरफ दिया है उसकी व्याख्या। तो कोहोर्ट क्या होता है? कोहोर्ट क्या होता है? कोहोर्ट है विशिष्ट सर्वमान्य विशेषता द्वारा पंजी एकीकृत जनसंख्या समूह। तो ए का दो। प्राकृतिक वृद्धि क्या है? यह मृत्यु दर घटा जन्म दर है, यानी कि बी का एक। कुल प्रजनन दर क्या है? स्त्री द्वारा अपने गर्भधारण करने की आयु के दौरान बच्चे जन्मे बच्चों की औसत संख्या यह कुल प्रजनन दर, तो बी का सी का तीन। आश्रित दर क्या है? डी का चार हो जाएगा। उत्पादक आयु समूह में आश्रितों की संख्या का माप, तो डी का चार हो जाएगा। इस तरह से ए का दो, बी का एक, ए का दो, बी का एक, सी का तीन, डी का चार, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। कोपेन महोदय के अनुसार प्रयागराज की जलवायु का प्रकार क्या है? C W G, C W A, C F C या फिर सी एस बी। तो कोपेन के अनुसार जो प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद की जलवायु है वह किस तरह की है? सी डब्ल्यू जी प्रकार की है, यानी कि शुष्क ऋतु की मानसूनी जलवायु। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनवीकरणीय संसाधन समझा जाता है? जल संसाधन, पशु संसाधन, कोयला संसाधन या फिर वन संसाधन। तो अनवीकरणीय किसको समझा जाता है? यह है कोयला संसाधन, यानी कि इसको दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं। Option number C will be correct. निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पूछा क्या जा रहा है? सही सुमेलित नहीं है। मत्स्य पालन, अंगूर उत्पादन, रेशम कीट या फिर उद्यान कृषि। तो मत्स्य पालन क्या होता है? मत्स्य पालन ये जापान में होता है, सही है। अंगूर उत्पादन यह फ्रांस में होता है, ये भी सही है। रेशम कीट पालन पोलैंड में नहीं होता है। और कृषि, उद्यान कृषि ये नीदरलैंड, ये बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन जो सी वाला है यह करेक्ट नहीं है। जो रेशम कीट पालन है यह जो है पोलैंड में नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या करें, करेक्ट हो जाएगा। बाकी सभी सभी क्या है, मैच है। थानथवेट द्वारा विश्व जलवायु को विभक्त किया गया है चौदह वर्गों में, तेईस वर्गों में, बत्तीस वर्गों में या फिर एक सौ बीस वर्गों में। कितने वर्गों में किया गया है थानथवेट द्वारा वर्गीकरण किया गया है? बत्तीस वर्गों में। तो सी ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक तड़ित झंझा के विकास में सहायक नहीं है? वायुमंडलीय स्थिरता, संभाव्य अस्थिर वायु का संवहन, उष्ण एवं नम वायु की आपूर्ति या फिर बादलों का प्रकार। क्या है? वायुमंडलीय स्थिरता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। भारत में गोंडवाना क्रम के चट्टानों के संबंध में निम्न कथनों पर को पढ़िए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। गोंडवाना चट्टानों का निर्माण विंधन के बाद हुआ है। ये प्राचीनतम ये प्राचीनतम अवसादी चट्टानें हैं। यह अत्यधिक धात्विक चट्टानें हैं या फिर डी चौथा है, इनमें प्रचुर मात्रा में कोयला पाया जाता है। तो कौन सा कूट इसमें करेक्ट है? तो इसमें क्या हो जाएगा? ये प्राचीनतम अवसादी चट्टानें हैं, ये भी करेक्ट है, और इनमें प्रचुर मात्रा में कोयला पाया जाता है, ये भी करेक्ट है, यानी कि दो और चार करेक्ट है, बाकी क्या है, करेक्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए, सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा है? शुक्र, बुध, बृहस्पति या फिर मंगल। तो क्या है? बुध है सबसे नज़दीकी ग्रह। क्या है, कैसे? बुध है, शुक्र, पृथ्वी, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि हो जाएगा, फिर अरुण और इसके बाद वरुण हो जाएगा। सबसे नज़दीक कौन सा है? बुध है। निम्नलिखित में से कौन सा सागर का सबसे गहर, कौन सा सागर सबसे कम गहरा है? उत्तरी सागर, काला सागर, बाल्टिक सागर या फिर पीत सागर। सबसे कम गहरा पूछा गया है, ये कौन सा है? पीत सागर है। Option number B, sorry option number D correct हो जाएगा। बन रहे बादल में विद्युत के एक निर्माण में कौन सी प्रक्रिया महत्वपूर्ण है? सौर पराभौतिक किरणों का अवशोषण, लघु चूक दर, तीव्र ऊर्ध्व वायुधारा या फिर भारी वर्षा। इसमें क्या है? इसमें है तीव्र उच्च वायुधारा। सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। लंबे सकरे उथले तथा अवसादों के जमाव से निरंतर धंसते हुए सागरों को क्या कहा जाता है? भूसन्नति, महासागरी गर्त, महासागरी बेसिन या फिर महासागरी कंदरा। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं भूसन्नति। ए ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। सागरी जल में लवणों का सही घटनाक्रम क्या है? Calcium carbonate, sodium chloride, calcium sulphate, magnesium chloride. Magnesium chloride, magnesium sulphate, calcium carbonate या फिर पोटेशियम सल्फेट। तो सही घटता क्रम क्या हो जाएगा? यह सोडियम क्लोराइड है, मैग्नीशियम क्लोराइड है, मैग्नीशियम सल्फेट है या फिर कैल्शियम सल्फेट। यही वाला क्या है? करेक्ट है। सी will be right.
गुटेनबर्ग असंतता किसके बीच पाई जाती है? पपड़ी और प्रवार, प्रवार और क्रोड, ऊपरी क्रोड और निचला क्रोड, ऊपरी प्रवार और निचला प्रवार। किसके किसके बीच में पाई जाती है? यह पाई जाती है प्रवार और क्रोड के बीच में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किस ग्रह पर वर्ष की लंबाई सबसे अधिक होती है? बुध, बृहस्पति, पृथ्वी या फिर प्लूटो। तो सबसे अधिक लंबाई किस ग्रह पर होती है? यह होती है प्लूटो पर। डी ऑप्शन करेक्ट है। अधिकतर पर्वत निर्माणकारी हलचलें उत्पन्न होती हैं पृथ्वी की आवरण परत में, मेंटल में से, क्रोड में से या फिर एस्थेनोस्फीयर में से। तो सर्वाधिक निर्माणकारी हलचलें होती हैं कहाँ पे? क्रोड में से होती है। सी ऑप्शन करेक्ट है। फिलामेंट शब्द का प्रयोग किया गया है ग्रहाणु परिकल्पना में, ज्वारी परिकल्पना में, सुपरनोवा परिकल्पना में या फिर डी है अंतरातारकीय धूल परिकल्पना में। तो option number D will be correct. Ural पर्वत किस पर्वत, किस श्रेणी का पर्वत है? नवीन बलित पर्वत, जटिल पर्वत, सरल बलित पर्वत या फिर प्राचीन बलित पर्वत। तो यूराल पर्वत किसका उदाहरण है? यह उदाहरण है आपका प्राचीन वलित पर्वत का। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। शीर्ष दीवार संबंधित है सर्क से, नुनाटक से, टान से या फिर यू आकार की घाटी से। तो यह रिलेटेड है किससे? यह रिलेटेड है सर्क से। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, तारों की विस्तृत गैस एवं धूल की राशि के पिंड को कहते हैं फिलामेंट, नेबुला, ग्रहाणु या फिर दैतारक। इसको कहते हैं दैतारक परिकल्पना। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तो 20 क्वेश्चन रहे, बीस बाईस क्वेश्चन, और उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आएगा। सेशन पसंद आए वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।